हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारी चैनल में मैं बी एस मीना वरिष्ट प्रवक्ता यांत्र की तकन की सिक्षय विभाग राजिस्थान साथियों आज हम डिस्कस करेंगे सेंट्रीवल क्लच से रिलेटेट प्रॉब्लम तो आएए देखिए प्रॉब्लम क्या है एक यसे प्रॉब्लम क्यों से फिर 10 क्लोवत माद भॉप नह लंत्र य्याफ द्नक्रियन अगिदें प्र्वाट एफ लिगा त। व्या बाद्裡面 The inside radius of the pulley rim is 150 mm and the center of gravity of the shoe lies at 120 mm from the center of the spider. The shoes are lined with peridot for which the coefficient of friction may be taken as 0.25. Determine first the mass of the shoes, second the size of the shoes. If the angle subtended by the shoes at the center of the spider is 60 degree and the pressure exerted on the shoes is 0.1 Newton per mm square. तो सबसे पहले अपन देखते हैं कि प्रावलम में क्या-क्या जो डेटा है अपनको गिवन है तो देखो पावर ट्रांस्मिट हो रही है तो पावर दे रखे 15 किलो वाट ठीक है तो पी बरावर पर मान लिए 15 किलो वाट पावर और इसको लेख सकते हैं 15 into 10 की पावर 3 वाट म में 15 into 10 की पावर 3 ठीक है और जो इसकी जो आर्पेम दे रखें वो दे रखें 900 आर्पेम तो इसको जब रेडियन उसमें अपन चेंज करेंगे तो ओमेगबरार क्या होगा तो पाइन अपन 60 तो यहां से जो एंगुलर जो है स्पीड वो निकल जाएगी तो यह आजाएगी 94.26 रेडियन पर सेक्ड ठीक है नम्मर आप सूज कितने दर के चार तो इन बरावर अपन मान दिया चार ठीक है और इसकी जो यह है एंगेजिमेंट दा स्पीड एट विस दा इंगेजिमेंट बिगेंस 3 फोर्थ ओफ दा रनिंग स्पीड क्यों अपन रनिंग स्पीड मानत तो यहां से ओमेगा अपन यह निकल लिया तो यहां से तुर्थ ओमेगा इसकी वेलिव आ जाएगी 70.7 रेडियन पर सेक्ड ठीक है आगे दे रखा है दा इंसाइड रेडियस ओफ दा पुली रेम इस वन फिप्टी जो अपन केपिटल आर मानते हैं तो यह मानली 150 ऐम यान में कनवर्ट कर लिया इसको तो 0.15 मीटर आगी ठीक है और यहां पर जो कोपिशेंट और फ्रिक्शन है वो दिया हुए 0.25 ठीक है तो अपन को जो निकालना है एक तो मास आप दस्यों तो मास आप दस्यों अपन ने माल लेते हैं एम मास आप दस्यों स्यूएन किलोग्राम है तो इस पर जो सेंटिवल फोर्स लगेगा इस सूपर वो क्या होगा तो पीशी बरावर क्या आ जाएगा एम ओमेगा स्कुर आर ठीक है तो एम ओमेगा कितनी बयुआ है 94.26 ठीक है तो एम इंटू 94.26 का स्कुर इंटू आर कितना अदे रखा है 0.12 ठीक है तो इसको जो अपने आगे calculate करेंगे तो इसकी value आ जाएगी 10666 यानि 1066 एम ठीक है यह Newton में अब जो inward force on which the shoe accepted by the spring तो spring द्वार जो अंदर के और जो force लग रहा है वो spring force PS वो क्या जाएगा m omega 1 square r ठीक है तो m omega 1 m omega 1 अपने निकाल लिया तो वो कितना था 70.7 तो m into 70.7 के square into r 0.12 ठीक है तो इसका माना आ जाएगा जो spring force का माना जाएगा 600 m ठीक है यह भी Newton में ठीक है तो अब जो PC और पी एस के मान जाएगा तो fractional force acting tangentially उन्हें इस्व इस्व पर जो फ्रेक्षनल फोर्स लग रहा है तो fractional force पर r क्या होता है mu into r तो यहां पर r क्या है net force जो लग रहा PC minus PS तो यह हो गया mu into PC minus PS तो mu की वाज़े 0.25 PC की वाज़ू 1066 m minus PS की वाज़ू 600 m ठीक है तो इस प्रकास जो fractional force आ जाएगा जो शूप है वो आ जाएगा 116.5 m ठीक है Newton में अब torque transmitted torque कितना transmitted हो रहा है वो बराव होता है NF into r ठीक है यह जो torque लगेगा अब fractional force into r होता है तो यह जब सभी उस पर लगएगा number of shoes पे तो यह n f r लिखते हैं इसको तो torque की वेज़ आपन पहले निकल चुके है क्योंकि आपने पास जो power थी उससे तो 159 आई थी ठीक है और n number of shoes कितने है चार है तो यह लिख दिया 4 और जो fractional force कितना है 116.5 m ठीक है और जो r है यह 0.5 होनता है जो inside radius of jewelry में वो इतनी दरखे है तो यहाँ पर जो है यहाँ से जो m की value अपन गयात हो जाएंगी यह इसको करेंगे 70 m आया तो m बराब 159 आपन 70 तो यह 2.27 कीजिया तो यह mass of the shoe अपने निकाल लिया आप निकालने आपन को size of the shoe तो अपन जानते L जो मानिए contact length of the shoe in mm और B width of the shoe in mm और जो angle subtract हो रहा है तो वो है मान लिया अपने theta तो इसमें theta की value अपन को दे रखे थी कितनी 60 degree तो 60 degree को radian में convert करेंगे तो क्या लिख सकते है 60 into pi y 180 तो यानि pi y 3 radian तो यह theta की value आगी तो जो pressure जो shoe पर एकसाट हो रहा है वो कतना दे रखा है 0.1 newton per mm square तो हम जानते है कि L बराब क्या होता है length of the shoe बराब होता theta into r तो theta की value क्या है pi y 3 और r कितनी दे रखी mm में कितनी दे रखी 150 ठीक है तो यह आगे इसको calculation किया तो यह आगे 750 7.1 mm ठीक है अब यह length आगी तो अपन जानते हैं कि L into B L into B into P बराबर PC minus PS ठीक है जैसे अपन size of the shoe की calculation में जो अपन निकाला था पावर्मला उससे तो यहाँ पर L कितनी दे रखी है 157.1 into B जो हमको ग्याद करनी है और पेसर कितना एकसर हो रहा है 0.1 ठीक है बराबर PC minus PS तो यह 1066M minus 600M यानि 466M ठीक है तो यहाँ से जो इसकी जो value है यह बराबर आगी 466M तो M की value क्या निकाल दिया अपने 2.27 तो इसको फिर इस पराबर लेख सकते हैं और यह आगी 1080 तो यहाँ से B बराबर क्या जाएगा 1058 upon 157.1 into 0.1 ठीक है तो यहाँ से अपने जो ग्याद किया तो इसकी जो बिर्ट आगी 67.3 mm यहाँ ध्यान दिने वाल बात यह है कि अपने mm रखा है यह ठीक है तो यहाँ पर यह जो लग रहा है जो लेंद कितनी है mm में जो यह जो लेंद है 1 per patient point यह mm में bits भी mm में bits भी अपन को जो ग्याद करनी है और जो यह जो प्रेसर लग रहा 0.1b, mmA, तो यहाँ पर जो देखो, यहाँ पर mm और यह न्यूटन पर mm2 है, तो यह कड़ गया तो न्यूटन पर mm आगया, और इदर जो फोस लग रहा है, इदर जो है, यह अपने जो निकाल आए, इसका भाग, पी सिंगे यह किस में है, न्यूटन में, ठीक है, यह कन्फूज होते हैं कि यह में किस तरह आती है ठीक है तो इस परकार इसकी पेट ग्याद कर ली जाते हैं धन्वाद